तो चलिए आज की इस वीडियो में बिहार बोर्ड के बच्चों के लिए बहुत ही मोस्ट important Question एक लेकर आए हैं, जो कि determinants से है। और बहुत सारे स्टूडेंट हमसे बोल रहे थे सर इस क्वेश्चन को करा दो, हम लोग से नहीं होता है, हम लोग कन्फ्यूजन में पड़ जाते हैं, लास्ट में गुना करने में मिस्टेक हो जाती है। तो हमने भी सोचा चलो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है तो क्यों नहीं बनवाएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को देख लो, अच्छे से समझ लो, नहीं तो एग्जाम में आ जाएगा तो फिर पछताना पड़ेगा। अच्छे से करना सीख लो कैसे इसको किया जाता है। आप लोग को हमें पता है कि आप लोग जो गुना और भाग में है, भाग नहीं सिर्फ गुना में आप लोग गलती करते हो लास्ट स्टेप में, बाकी तो आपका सही है। लास्ट स्टेप में आप लोग पेशेंस नहीं रखते हो, जल्दबाजी करने में कहीं पर मिस्टेक कर देते हो, नहीं होता है, ठीक है ना। चलिए उसको सॉल्व करके आपको दिखाते हैं ताकि आपको कभी भी एग्जाम में आए तो छूटे ना। ओके, देखो सबसे पहले क्या करते हैं, इसका मान निकालना है, ये प्रश्न दिया गया है तो कुछ पता नहीं चल रहा है क्या करें। तो पहले ये देखो, ये आर वन है, ए आर टू है और ए आर थ्री है। तो आर वन में से are to minus कर देते हैं और are to में से आर थ्री और आर थ्री में से आर वन को, तो कुछ कॉम्बिनेशन बनेगा। तो यहाँ पर लिखो आर वन को क्या करते हैं, उसको are to से माइनस कर देते हैं और are to में भी आर थ्री को माइनस कर देते हैं एंड आर थ्री में भी आर वन को माइनस कर देते हैं। तो क्या हो जाएगा, जब माइनस करेंगे एक्स में से वाई कर देंगे तो ये हो जाएगा x minus y, x square में से वाई स्क्वायर करेंगे तो x square y square, x cube में से माइनस वाई क्यू कर देंगे, यहाँ पर भी वाई में से जेड कर देंगे, वाई स्क्वायर में से जेड स्क्वायर कर देंगे और यहाँ भी y cube minus z cube कर देंगे, यहाँ भी जेड में से एक्स माइनस कर देंगे, जेड माइनस एक्स और z square minus x square और z cube minus x cube. हमने क्या किया, इसको माइनस कर दिया। अब देखो तो यहाँ से क्या हुआ, थोड़ा ध्यान देना, ये एक्स माइनस वाई ज्यों का त्यों, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ देखो तो A square minus B square का फार्मूला, एक माइनस में एक प्लस में, ये जानते हो ना, तो एक माइनस में और एक प्लस में A square minus B square का फार्मूला होता है। A A cube minus B cube यानी A minus B A square plus B square plus A B होता है। तो यहाँ एक्स वाई है ना, तो यहाँ पर हो जाएगा एक्स माइनस वाई, फार्मूला पर तोड़ दिए, ये हो जाएगा x square y square x y हो जाएगा। जस्ट वैसे ही सबको कर देंगे, वाई माइनस जेड, यहाँ पर भी y minus z y plus z, यहाँ भी y minus z y square z square y z, यहाँ भी z minus x Z minus x, Z plus x, और यहाँ से z minus x, z square, x square, z x, ये हो जाएगा, ठीक है। अब देखो तो x minus y, R one में सब में x minus y, x minus y common, R two में वाई माइनस जेड सब में, आर थ्री में z minus x, z minus x common मिल रहा है। तो हम क्या करते हैं, कमन ले लेते हैं। तो एक्स माइनस वाई और वाई माइनस जेड और जेड माइनस एक्स हमने कमन ले लिया। तब जब कमन लिया तो क्या बच गया, यहाँ पर तो एक बच जाएगा, यहाँ पर एक्स प्लस वाई बच जाएगा और यहाँ पर क्या बच जाएगा, x square y square x y बच जाएगा। यहाँ भी एक common, y plus z, y square, z square, y z, यहाँ भी ये तो नहीं कमन लिया गया है ना, लिया गया है। यहाँ भी वन हो जाएगा, यहाँ पर जेड प्लस एक्स और यहाँ z square x square z x हो गया, यहाँ वन है, ठीक है ना, ध्यान देना। इतना हो गया। अब क्या करें, देखो यहाँ भी वन, यहाँ भी वन, यहाँ भी वन, तो हम क्या करते हैं आर वन में से are to को माइनस कर देते हैं ताकि वो जीरो हो जाए। आर वन में से are to और are to में से आर वन को आर थ्री को माइनस कर देते हैं, ठीक है। तो क्या होगा, ये तो ज्यों का त्यों लिखेंगे, x minus y, y minus z, z minus x, यहाँ से माइनस करो, एक में से एक जाएगा जीरो, एक्स प्लस वाई में से वाई जेड को माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, इसको हम क्या करते हैं रफ में कर लेते हैं क्योंकि एक में से एक करेंगे जीरो, तो एक्स प्लस वाई में से अब माइनस कर रहे हैं वाई प्लस जेड को, तो क्या होगा, एक्स प्लस वाई, ये माइनस वाई और ये माइनस जेड, ये minus plus cancel, x minus z आ गया। यानी हम इसको डायरेक्ट करके रफ में लिख रहे हैं, यहाँ पर एक्स प्लस वाई में से माइनस कर रहे हैं वाई प्लस जेड, तो ये आ जाएगा एक्स माइनस जेड, हम डायरेक्ट करके लिख दिए। अब इसमें से इसको माइनस करना है, ये भी रफ में कर लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, क्या है x square y square plus x y है, minus y square z square y z है, तो क्या हो जाएगा x square plus y square plus x y minus y square minus z square minus y z. ये देखो वाई स्क्वायर प्लस और ये माइनस कैंसिल, क्या बच जाएगा x square minus z square plus x y minus y z बच जाएगा। यानी इसमें से इसको माइनस करेंगे X square minus Z square plus X Y minus Y Z जाएगा। अब इसमें से इसको माइनस करेंगे तो ये भी ज़ीरो, वाई प्लस जेड में से जेड प्लस एक्स को माइनस करेंगे तो क्या आएगा, ये बच जाएगा आपका वाई प्लस जेड में से माइनस करेंगे जेड प्लस एक्स को, तो Y plus Z minus Z minus X, minus plus ख़त्म, तो ये हो गया वाई माइनस एक्स, तो यहाँ से आ गया वाई माइनस एक्स। अब इसको इसमें से माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा Y square plus Z square plus Y Z minus करेंगे Z square plus X square plus Z X, तो क्या हो जाएगा Y square plus Z square plus Y Z minus Z square minus X square minus Z X. तो देखो तो ये माइनस प्लस कैंसिल, क्या बचेगा Y square minus X square, Y square minus X square plus Y Z minus Z X, और इन तो ज्यों का त्यों लिख देना इसको, इसको कुछ करना नहीं है। तो रफ में करके लिख लो, अच्छा रहेगा, जल्दी हो जाएगा। ये हो गया इतना, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ से मेन काम स्टार्ट होता है, यहीं पर सबसे ज़्यादा बच्चे कन्फ्यूजन करते हैं। तो देखो ए तो लेंगे जीरो, सब खत्म है जीरो, तो एक लेंगे तो क्या होगा, X minus Y, Y minus Z, Z minus X. यहाँ से हम वन को लेते हैं, एक ख़त्म और एक ख़त्म, ये बच जाएगा। क्या बचेगा, determinants लिखो, determinants X minus Z, X square minus Z square plus X Y minus Y Z. यहाँ पर बच जाएगा Y minus X, Y square minus X square plus Y Z minus Z X, ठीक है, ये बच गया, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पर। अब इसको आगे सॉल्व करेंगे, तो आगे सॉल्व कहाँ पर कर दें, यहीं पर, चलो यहीं पर कर लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, इनको ज्यों का त्यों लिख लेते हैं, X minus Y, Y minus Z और ये जेड माइनस एक्स। अब क्या करते हैं, इनको इनके साथ गुना, तो क्या करेंगे, एक्स माइनस जेड को लेंगे, इनके साथ गुना कर देंगे, Y square minus X square plus Y Z minus Z X, फिर बीच में लगता है माइनस, फिर इनको इनके साथ, तो वाई माइनस एक्स और इनको लिख लेंगे X square minus Z square X Y minus Y Z, ये हो गया। अब इसको गुना करो तो क्या होगा, ये होगा X minus Y, Y minus Z और जेड माइनस एक्स। यहाँ से एक्स को सब में करा देंगे, एक्स को सब में कराएंगे तो क्या होगा, ये हो जाएगा X वाई स्क्वायर, एक्स को एक्स स्क्वायर से करेंगे तो माइनस एक्स क्यू, एक्स को इसके साथ करेंगे plus x Y Z, x को इसके साथ करेंगे ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर जेड, फिर माइनस जेड को करेंगे तो माइनस वाई स्क्वायर जेड, फिर जेड को इससे साथ करेंगे तो minus minus plus x square Z, फिर माइनस जेड को इसके साथ करेंगे तो ये हो जाएगा वाई जेड स्क्वायर। देखो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, साइन को ध्यान रखना है ना, तो एक बार गलती कर दोगे तो फिर पूरा गलती हो जाएगा। फिर जेड को माइनस जेड एक्स स्क्वायर से करेंगे तो ये हो जाएगा x Z square, minus minus plus हो जाएगा। ये हो गया यहाँ तक, ये बच गया बीच में माइनस। अब इसको कराते हैं वाई को इसके साथ, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर वाई, वाई को इसके साथ वाई जेड स्क्वायर, फिर वाई को इसके साथ एक्स वाई स्क्वायर, फिर वाई को इनके साथ minus y square Z. Minus इसको साथ करेंगे तो माइनस एक्स क्यू हो जाएगा, फिर माइनस इसके साथ करेंगे तो minus minus plus x Z square हो जाएगा, फिर माइनस इसके साथ करेंगे तो माइनस एक्स स्क्वायर वाई हो जाएगा, फिर माइनस इसके साथ करेंगे minus minus plus x Y Z हो जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं किसी को, सबको समझ में आ रही बातें, किसी को कोई दिक्कत नहीं। चलो अब क्या करते हैं, इनको ज्यों का त्यों लिखते हैं, X minus Y, Y minus Z, Z minus X. यहाँ से देखो तो अब क्या करते हैं कि इस माइनस को सब में गुना करा देते हैं, तो क्या हो जाएगा, इसको ज्यों का त्यों उतारो, X Y square x cube plus x Y Z minus x square Z minus Y square Z plus x square Z minus Y Z square plus x Z square और माइनस, ये सबको गुना करा दो तो minus x square Y plus Y Z square, इनको इनके साथ करेंगे प्लस है तो माइनस हो जाएगा, जो माइनस हो प्लस हो जाएगा, जो माइनस हो प्लस हो जाएगा, जो प्लस हो माइनस, माइनस जो प्लस, जो माइनस हो प्लस हो गया। अब देखो तो minus x Y Z plus x Y Z, x Y square, x Y square, x Y square, plus minus cancel, minus x cube plus x cube, x square Z, x square x square Z, plus minus cancel, Y square Z, Y square Y square Z cancel, Y Z square Y Z square, X Z square, X Z square एक cancel, X square Y X square सब कैंसिल हो गया, यानी आ गया जीरो। तो जीरो से और इतना से करेंगे तो क्या आएगा, इसका फाइनल आंसर जीरो आ जाएगा। ये आपका राइट आंसर होगा। I hope कि आप लोग क्वेश्चन समझ में आया होगा। समझ में आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अरे लाइक करें ना करें, आपको समझ में अच्छे से आ जाना चाहिए, ठीक है। चलो, जो भी ऐसा प्रश्न होता है उसको बनाया करो। इस प्रश्न में बहुत सारे बच्चे कन्फ्यूजन में थे तो हमने प्रश्न करा दिया। इसमें कुछ नहीं है, सबसे ज़्यादा यहाँ पर कन्फ्यूजन होता है, यहाँ पर और यहाँ पर, ठीक है। तो ध्यान दोगे तो बन जाएगा।